नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 8 जून बुधवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। बढ़ती महंगाई से चिंतित भारतीय रिजर्व बैंक ने रेपो रेट में 0.50 प्रतिशत इजाफा किया है। इससे रेपो रेट में चार दशमलव चार प्रतिशत से बढ़कर चार दशमलव नब्बे प्रतिशत हो गई है। यानी होम लोन से लेकर ऑटो और पर्सनल लोन सब कुछ महंगा होने वाला है। इसे तय है कि आपको अधिक ईएमआई चुकानी होगी। आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास ने बुधवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस में ब्याज दरों में किए गए बदलाव की जानकारी दी। श्रीगंगानगर में भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो की टीम ने रायसीनगर तहसील की ग्राम पंचायत लखा हाकम के ग्राम विकास अधिकारी सुरेश मीणा को दस हजार रुपये की रिश्वत लेते गिरफ्तार कर लिया। ये कार्यवाही रायसीनगर के वार्ड नंबर दो गुरतेज सिंह कॉलोनी में की गई। एसीबी प्रथम चौकी के प्रभारी डीवाईएसपी भूपेंद्र सोनी ने बताया कि एक परिवादी ने शिकायत दर्ज करवाई कि उसके तीन पट्टों का नवीनीकरण करने व इंतकाल दर्ज करने की एवज में ग्राम पंचायत लखा हाकम का ग्राम विकास अधिकारी सुरेश मीणा पंद्रह हजार रुपये की रिश्वत की मांग कर रहा था। शिकायत का सत्यापन करने के बाद एसीबी ने सुरेश मीणा को रंगे हाथों पकड़ने के लिए जाल बिछाया। कच्चे तेल के दाम 120 डॉलर प्रति बैरल के ऊपर बने हुए हैं। एक्सपर्ट्स का कहना है कि अगर जल्द ही क्रूड ऑयल एक सौ बीस रुपये प्रति बैरल के नीचे नहीं आता है तो पेट्रोल-डीजल के दामों में एक बार फिर से तेजी का दौर देखा जा सकता है। हालांकि बुधवार को तेल कंपनियों ने लगातार अठारहवें दिन पेट्रोल-डीजल के दाम में किसी तरह का कोई बदलाव नहीं किया है। सरकार ने बीते 21 मई को तेल पर लगने वाली एक्साइज ड्यूटी कम की थी, जिसके बाद पेट्रोल साढ़े नौ रुपये और डीजल सात रुपये सस्ता हुआ था। केंद्र सरकार के बाद कई राज्यों ने भी वैट कम किया था। जयपुर में अभी पेट्रोल के दाम एक सौ आठ रुपये अड़तालीस पैसे और डीजल के दाम तिरानवे रुपये बहत्तर पैसे प्रति लीटर है। कांग्रेस में चार राज्य सीटों पर हो रहे चुनाव में सेंधमारी के डर से कांग्रेस और समर्थित विधायकों की उदयपुर में की गई बाड़ेबंदी के बाद अब कांग्रेस और समर्थित विधायक गुरुवार को जयपुर लौटेंगे। कांग्रेस खेमे के विधायक दोपहर दो बजे उदयपुर से विशेष विमान से जयपुर के लिए रवाना होंगे और अपराह्न तीन बजे जयपुर एयरपोर्ट पहुंचेंगे, जहां पर विधायकों को बसों के जरिए दिल्ली रोड स्थित कुकस के पास एक लग्जरी होटल में ले जाया जाएगा। वहां राज्यसभा चुनाव के लिए वोट डाले जाएंगे। एक महीने में दूसरी बार ब्याज दर बढ़ने से ट्रेड इंडस्ट्री, खासकर रियल एस्टेट के माथे पर चिंता की लकीरें दिखने लगी है। बिल्डर्स का कहना है कि इससे मकानों की बिक्री को झटका लगेगा। रियल एस्टेट उद्योग के संगठन क्रेडाई राजस्थान के अध्यक्ष धीरेन्द्र मदान का कहना है कि ब्याज दरों में बढ़ोतरी के फैसले से रियल एस्टेट की वृद्धि पर असर पड़ेगा और घरों की मांग प्रभावित हो सकती है। कम रेपो रेट ने महामारी के दौरान रियल एस्टेट क्षेत्र को बढ़ावा दिया था। उन्होंने कहा कि हालांकि ये वृद्धि उपभोक्ताओं की क्रय शक्ति को प्रभावित करेगी, लेकिन उम्मीद है कि घर खरीदार इसे स्वीकार कर लेंगे।
प्रदेश में पौने पाँच लाख हेक्टेयर से अधिक वन भूमि पर वन विभाग का अधिकार नहीं है, क्योंकि जमीन वन विभाग के खाते में दर्ज नहीं है। अपनी जमीन होते हुए भी वन विभाग उस पर अपना हक नहीं जमा पा रहा है। नतीजा ये है कि केंद्र और राज्य सरकार की संचालित वन संरक्षण योजनाओं का ठीक से क्रियान्वयन नहीं हो पा रहा है। अब वन विभाग को अगले महीने सत्ताईस जुलाई को हाईकोर्ट को बताना होगा कि उसकी कितनी जमीन है। साथ ही टाइगर संरक्षण के लिए 1955 की स्थिति से पहले के नक्शे भी अदालत में प्रस्तुत करने होंगे। पर्यावरण, वन और वन्य जीवों की सुरक्षा के लिए वन भूमि का संरक्षित होना जरूरी है। जोधपुर शहर के सूरसागर क्षेत्र में मंगलवार रात दो पक्षों के बीच मामूली बात को लेकर हुई झड़प के बाद आज शांति बनी हुई है। मौके पर बड़ी संख्या में पुलिस बल के अलावा आला अधिकारी भी मौजूद हैं। सड़कों पर रोजमर्रा के समान ही वाहन चल रहे हैं। पुलिस के जवान क्षेत्र में गश्त लगा रहे हैं। डीसीपी पश्चिम वंदिता राणा भी मौके पर मौजूद हैं। वहीं पुलिस कमिश्नर नवज्योति गोगोई भी पूरे मामले की मॉनिटरिंग कर रहे हैं। इस मामले में पुलिस ने कल रात को ही चार लोगों को हिरासत में लिया था। इनसे पूछताछ की जा रही है। बीकानेर के पीबीएम अस्पताल के ओपीडी में उल्टी दस्त और डायरिया के मरीजों की संख्या इन दिनों बढ़ी हुई है। यहाँ ओपीडी में करीब 600 से 800 मरीज रोज पहुंच रहे हैं। इसके बावजूद सीनियर डॉक्टर छह घंटे के बजाय दो से तीन घंटे ही ओपीडी को देते हैं। सुबह आठ बजे से ओपीडी शुरू होती है, लेकिन डॉक्टर देर से पहुंचते हैं। दोपहर दो बजे तक चुनिंदा ओपीडी में डॉक्टर मिलते हैं। इससे रोगियों की परेशानी बढ़ गई है। भारतीय रेल सेवा के यांत्रिक अभियांत्रिकी अधिकारी ललित शर्मा जोधपुर के अगले रेलवे स्टेशन के डायरेक्टर होंगे। शर्मा अभी रेलवे कारखाने के उप मुख्य इंजीनियर पर पदासीन हैं। वे पूर्व में diesel loco shed Shakurbasti Delhi division तथा बाद में डीजल लोको शेड भगत की कोठी आबू रोड में कार्यरत रहने के साथ ही लोको रनिंग स्टाफ के पावर ऑफिसर जोधपुर और कोचिंग और वैगन विभाग अजमेर में भी अधिकारी रहे हैं। बीकानेर के लक्ष्मीनाथ मंदिर परिसर में डेढ़ करोड़ रुपए के खर्च करने की तैयारी की गई है। पीडब्ल्यूडी ने इसका एस्टीमेट बना लिया है और कलेक्टर की मंजूरी के बाद काम शुरू होगा। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने अपने बजट में हर जिले में दो टूरिस्ट प्लेस बनाने की घोषणा की थी। बीकानेर में इसके लिए पर्यटन विभाग को तीन करोड़ रुपए का बजट मिला है। टूरिस्ट प्लेस के लिए बीकानेर में सुरसागर और लक्ष्मीनाथ मंदिर परिसर का चयन किया गया है, जिन पर डेढ़ डेढ़ करोड़ रुपए खर्च होंगे। राजस्थान राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड जोधपुर की ओर से सिंगल यूज प्लास्टिक उत्पादों के उपयोग बंद करने के साथ ही इन उत्पादों के विकल्पों के प्रयोग को लेकर लोगों को जागरूक किया जा रहा है। साथ ही विभाग की ओर से सिंगल यूज प्लास्टिक उत्पाद बनाने वाली इकाइयों का सर्वे किया जा रहा है। अब तक करीब चालीस से अधिक इकाइयों का सर्वे किया गया है। साथ ही तीन इकाइयों को सिंगल यूज प्लास्टिक उत्पाद निर्माण बंद करने के लिए नोटिस दिए गए हैं।
राज्यसभा चुनाव से पहले नाराजगी दिखाकर कुछ दिन बाड़ेबंदी से दूर रहे कांग्रेस विधायक मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के मनाने पर एक बार फिर मान गए हैं, लेकिन आगे फिर नाराजगी उभरने की संभावना है। मानने से पहले विधायकों ने सरकार के सामने मांगों की फेहरिस्त रख दी है, जिसे मानना सरकार के बूते की बात नहीं है। इससे आगे नाराजगी उभर सकती है। जब तक मुद्दों का समाधान नहीं होता, नाराजगी बरकरार रहेगी। हवा महल मार्केट जयपुर के प्रसिद्ध और सबसे पुराने बाजारों में से एक है। इसके आसपास प्रमुख पर्यटन स्थल होने से दिन भर पर्यटकों की आवाजाही के कारण बाजार में रौनक देखने को मिलती है। इस बाजार में विश्वविख्यात हवा महल होने से इसको हवा महल बाजार के नाम से जाना जाता है। हवा महल की खिड़कियों के माध्यम से बाजार की खूबसूरती देखी जा सकती है। करीब ढाई सौ वर्ष पुराने इस बाजार में विशेष तौर पर जयपुरी रजाई, जयपुरी जुतियाँ, चमड़े के उत्पाद, हस्तनिर्मित वस्तुएं, ब्लॉक प्रिंटिंग, आतिशबाजी, कठपुतलियाँ और खान पान की करीब 160 अलग अलग दुकानें हैं। दो साल से नहरबंदी और शहर की बढ़ती पानी की मांग पर केंद्र और राज्य सरकार 2000 करोड़ से ज़्यादा रुपए खर्च कर 2024 तक इस संकट से निजात दिलाने में लगी है। केंद्र सरकार नहर किनारे चार एस्केप बना रही है तो राज्य सरकार 2050 तक की आबादी के लिहाज से नया स्ट्रक्चर बिछाने में लगी है। दो साल बाद नहरबंदी भी बंद हो जाएगी, इसलिए आने वाले दो सालों में शहर की पेयजल पर तीन स्तर पर बड़ा काम शुरू हो चुका होगा। केंद्र सरकार नहर किनारे चार एस्केप बना रही है। दो एस्केप बीकानेर के लिए और शेष दो जैसलमेर, बाड़मेर और जोधपुर के लिए काम आएंगे। जोधपुर विकास प्राधिकरण के अतिक्रमण निरोधक दस्ते ने विवेक विहार योजना एवं ग्राम सालावास में बड़ी कार्रवाई करते हुए अतिक्रमणों को ध्वस्त किया और प्राधिकरण की बेशकीमती भूमि को अतिक्रमण मुक्त करवाया। जेडीए दस्ते द्वारा मौका निरीक्षण के दौरान ग्राम सालावास की खसरा संख्या पिचासी के विक्टोरिया इंडस्ट्रीज के पीछे तथा विवेक विहार योजना सेक्टर ए में कच्चे पक्के अतिक्रमण किए हुए पाए गए थे। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।